नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Khari_Khari और मैं हूं आपके साथ मानसी। आज बात होगी Khari_Khari में बिखर रहे एनडीए की। जी हां, एनडीए जो है चुनावों की तारीख आने से पहले ही बिखर रहा है। लगातार जो इंडिया गठबंधन चुनाव की तारीख के नजदीक आ रही है, उस हिसाब से जो इंडिया गठबंधन है मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है, तो वहीं एनडीए जो है लगातार बिखर रहा है। इसकी खबरें निकलकर सामने आ रही है। जहां मैं आपको बताऊं कि हरियाणा में जो है कहा जा रहा है कि खबरें निकलकर सामने आ रही कि बीजेपी और जेजेपी के बीच में गठबंधन नहीं होगा, अकेले ही चुनाव लड़ने की बात कही जा रही है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि बिहार की तो आपको पता ही होगी कि बिहार में किस तरीके से जो सीटों सीट शेयरिंग को लेकर कहीं ना कहीं जो है आपस में अनबन सी चल रही है एनडीए में। तो इसी के साथ आपको बता दूं, इसी पर आज जो हमारा मुद्दा है इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। और अब मैं आपको बता दूं कि जो एनडीए बात कर रही थी कि चुनावों में, लोकसभा चुनावों में हम 400 के पार आएंगे और सभी जो राज्य थे, बड़े राज्य हैं, उनसे जो गठबंधन की बात कह रहे थे, अब उन्हीं राज्यों से जो बात निकलकर, खबर निकलकर सामने आ रही है कि वहां गठबंधन नहीं हो पाएगा, ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही। कहा यह जा रहा है कि बीजेपी की रणनीति से वो जो दल है वो डर रहे हैं। जिसमें आपको बता दूं कि उड़ीसा है, बिहार है, महाराष्ट्र है, पंजाब है, हरियाणा है, तमिलनाडु है। ये जो राज्य हैं ये अब एनडीए के साथ गठबंधन करने में डर रहे हैं। और इसी मुद्दे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है हमारे ऑनलाइन एडिटर अमलेंदु उपाध्याय। अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमलेंदु जी, हो क्या रहा है ये एनडीए में? आखिर लोकसभा चुनावों की तारीखों का बस कुछ ही दिनों में ऐलान होने वाला है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि जैसे जैसे चुनावों की तारीख नजदीक आ रही है वैसे वैसे एनडीए के अंदर जो है अंतरकलह चल रही है और जो दल उनसे गठबंधन करने वाले थे अब वो असमंजस में है कि गठबंधन करें या ना करें।
देखिए, असल में भारतीय जनता पार्टी के सामने इस चुनाव में दिक्कतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं और असल में जिस तरीके की भारतीय जनता पार्टी की कार्यप्रणाली अब तक की रही है उसको देखते हुए उसके सहयोगियों को भारतीय जनता पार्टी को लेकर के बहुत से संशय मन में उत्पन्न हो रहे हैं। तो यही भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन टूटने के आसार जो बनते दिखाई दे रहे हैं वो इसलिए बनते दिखाई दे रहे हैं। दूसरा, गठबंधन के सहयोगियों के साथ भारतीय जनता पार्टी कोई समन्वय ठीक से बैठा नहीं पा रही है, कोई मैकेनिज्म ऐसा नहीं बना पा रही है कि किस तरीके से गठबंधन के सहयोगियों से बातचीत की जाए और किस तरीके से सीट शेयरिंग का फॉर्मूला भारतीय जनता पार्टी का निकले। तो असली समस्या भारतीय जनता पार्टी के साथ यही है। और चूंकि भारतीय जनता पार्टी के जिस तरीके से, जैसे मैंने पहले भी कहा कि कार्यप्रणाली रही है अपने सहयोगियों को ही एक तरीके से नष्ट करने की, उसके चलते हुए भारतीय जनता पार्टी को लेकर के संशय के बादल उठ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के जो तमाम सहयोगी हैं वो भारतीय जनता पार्टी को शक की निगाह से देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी इंडिया से लड़ना चाहती है कि अपने सहयोगियों को नष्ट करना चाहती है। ये जो है एक चीज़ भारतीय जनता पार्टी के सहयोगियों के मन में जा रही है। तो इसीलिए भारतीय जनता पार्टी को लेकर के जो असंतोष के सुर हैं वो एनडीए के अंदर उठ रहे हैं। हालांकि एनडीए वो कितना बड़ा है क्या नहीं है वो उसकी अलग की चर्चा है कि कौन कौन से उसके एनडीए में सहयोगी हैं, कि किन नए सहयोग सहयोगियों को भारतीय जनता पार्टी अपने साथ जोड़ना चाहती थी, वो सहयोगी उससे किस तरीके से छिटक रहे हैं, ये सारी चीज़ें इस समय सामने आ रही हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक गंभीर चुनौती जो है लोकसभा चुनाव से पहले हो रही है। दूसरा, जैसे आपने अपनी शुरुआत की थी कि इंडिया गठबंधन जो है वो मजबूती के साथ आगे बढ़ता जा रहा है, उसके अंदर सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो चुका है, सीट शेयरिंग भी लगभग उसके अंदर हो चुकी है। तो ये दिक्कत जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए होती जा रही है। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के सामने संकट जो है वो ज़्यादा उत्पन्न हो रहे हैं। मानसी जी।
जी, अगर अमलेंदु जी हम बात करें महाराष्ट्र की, तो कल जो है महाराष्ट्र के सीएम जो है शिंदे और अजीत पवार जो है गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करने के लिए कल दिल्ली में आए थे। कल उनकी काफी देर तक चर्चा भी हुई थी। तो कल कह सकते हैं कि रातों रात, जैसे बोला था ना पहले की तरह रातों रात चर्चा हुई थी, क्या गड़बड़ चल रही है आपस में कि उनको शाम के समय पर, रात के समय पर मीटिंग करनी पड़ रही है,
देखिए, असल में महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के लिए बिहार के बाद जो है वो चुनौती भरा होने जा रहा है।
होने जा रहा है। बिल्कुल।
बिहार में भी भारतीय जनता पार्टी का अभी तक जो है कोई स्वरूप बन के नहीं आ पाया है कि वो किस तरीके से सामने लड़ेगी और किस तरीके से जो है महाराष्ट्र में उसकी चीज़ें ठीक होंगी। महाराष्ट्र में तो संकट भारतीय जनता पार्टी के सामने ज़बरदस्त ये है कि जो उन्होंने दो पार्टियाँ टुकड़े करवाए, एक तो शिवसेना के और दूसरा एनसीपी का।
हम्म। हम्म।
तो अब भारतीय जनता पार्टी की मदद से ही जो है एनसीपी पे कब्जा हो गया अजीत पवार का और शिवसेना पे कब्जा हो गया एकनाथ शिंदे का। तो अब वो ये समझ रहे हैं कि असली पार्टियां उनके पास है, तो भारतीय जनता पार्टी के साथ अब बराबरी पे जाकर के समझौता हो, ये दोनों की इच्छा है। एकनाथ शिंदे की भी इच्छा यही है कि उनको असली शिवसेना समझ करके और जिस तरीके से उनके पहले सांसद थे उत, उत, और जितना वो चुनाव लड़े थे उसी तरीके से मतलब इक्कीस सीटें उनको चाहिए चुनाव लड़ने के लिए महाराष्ट्र में। इसी तरीके से अजीत पवार खुद को समझ रहे हैं कि वो असली एनसीपी हैं, तो उनको भी जो है वहाँ इक्कीस सीटें चाहिए चुनाव लड़ने के लिए, ये वो इस तरीके से समझ रहे हैं कि ये उनको होना चाहिए। लेकिन यहाँ संकट ये आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से नष्ट किया अपने सहयोगियों को, तो ये एकनाथ शिंदे भी समझ रहे हैं और अजीत पवार भी समझ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी अगर शिवसेना को तोड़ के एकनाथ शिंदे को अपने साथ तोड़, तोड़ के ला सकती है, अजीत पवार को एनसीपी से तोड़ के अपने साथ ला सकती है, तो कल को वो अजीत पवार और एकनाथ शिंदे को भी तोड़ सकती है।
तोड़ सकते हैं, बिल्कुल।
तो उनके अंदर भी इस तरीके के फ्रैक्शन भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। तो यानी भारतीय जनता पार्टी की जो असली चाल चरित्र चेहरा है उसको भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी समझ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का असली चाल चरित्र चेहरा ये है, तो इसने जिस तरीके से इनको इस्तेमाल किया असली दलों को तोड़ने के लिए, तो ये किन्हीं और को मतलब एकनाथ शिंदे की पार्टी के अंदर कोई नया एकनाथ शिंदे भारतीय जनता पार्टी पैदा कर सकती है। इसी तरीके से अजीत पवार की पार्टी के अंदर कोई नया अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी पैदा कर सकती है। तो एक तो संशय के बादल उनके सामने ये है, दूसरा वो ये देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ज़्यादा सीटों पर लड़ना चाहती है और इनको हिस्सा कम करना चाहती है ताकि ऐसे दलों के ऊपर उसकी निर्भरता कम हो। तो ये भी इसके सहयोगी समझ रहे हैं, इसीलिए जो है वो भारतीय जनता पार्टी ज़्यादा सीटें लेना चाहती है और इन सहयोगी दलों को कम सीटें देना चाहती है।
इसी को लेकर के असंतोष के स्वर जो है वो उभर रहे हैं। क्योंकि अधिकांश सांसद जो है एकनाथ एकनाथ शिंदे के साथ आ गए शिवसेना के, तो वो उनके साथ है, तो जाहिर सी बात है कि जो सांसद रहा है दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में जीता है तो वो भी चाहेगा कि भाई उसकी सीट उसको दी जाए।
हम्म। बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी वो सीटें देना नहीं चाहती है। इसी तरीके से एक नेता है रामनाथ कदम शिवसेना के, मतलब इनके एकनाथ शिंदे वाले, उनका जो बयान था कि यह था कि बाल से हमारा गला मत काटो, बाल से हमारा गला मत काटो। इसका मतलब क्या है कि आपने हमारे बाल काटने की शुरुआत की थी और बाल काटने की शुरुआत करते करते आप हमारा गला काटना चाहते हैं।
गला काट रहे हैं।
यानी एकनाथ शिंदे के जो पार्टी है उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी को लेकर के विद्रोह के सुर उठना शुरू हो गए हैं। हालांकि अभी स्पीकर ने फैसला दे दिया है, एकनाथ शिंदे की सदस्यता बनी रहेगी, उनके सहयोगियों की सदस्यता बनी रहेगी, अजित पवार की भी पार्टी बनी रहेगी, ये स्पीकर फैसला दे चुके हैं। लेकिन जिस तरीके से ये सब चीज़ें चली वहाँ महाराष्ट्र के अंदर, तो इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी के अंदर तगड़े असंतोष के सुर जो है वो दिखाई दे रहे हैं, मतलब उनके सहयोगियों के अंदर, एकनाथ शिंदे के अंदर भी। तो अब ये जिस तरीके से वहाँ असंतोष के सुर उठ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी इससे कैसे निपटती है ये देखना होगा। इसी तरीके से जो एनसीपी है उसके अंदर भी जो है काफ़ी बगावत के सुर जो देखने को मिल रहे हैं।
हम्म।
बताया जाता है कि कल प्रफुल्ल पटेल के यहाँ जो है कोई बड़ी बैठक हुई है अजीत पवार गुट की, उसमें यह कहा गया है कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से हमारा गला काटने की कोशिश कर रही है। यानी कि एक तरफ तो भारतीय जनता पार्टी ने घरों के अंदर फ्रैक्शंस करवा दिए, अजीत पवार को खुलेआम जो एक तरीके से चुनौती दे रहे हैं शरद पवार, वो कह रहे हैं कि जो मेरे सामने आएगा मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, और याद रखो कि मेरा नाम भी अजीत पवार है, वो शरद पवार है। तो यानी शरद शरद पवार ने एक तरीके से अजीत पवार को एकदम सीधी सीधी चुनौती दे दी है और ये बता दिया है शरद पवार ने कि शरद पवार जो है वो खुल करके अब अजीत पवार से टक्कर लेने के लिए तैयार हैं। तो एक तरफ तो ये संकट इन दलों के सामने है कि उनके जो मूल दल हैं वो उनसे बदला लेने के लिए अब तैयार हैं। इसी तरीके से उद्धव ठाकरे जो लगातार महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं वो एकनाथ शिंदे से बदला लेने के लिए तैयार हैं। तो ये एक तरफ तो इनको इन लोगों को लग लग ये रहा है कि हम जिस पार्टी की बदौलत आए थे, जिसने हमको बनाया था, हमने उसके साथ विश्वासघात किया और उस विश्वासघात का फ़ायदा हमको ठीक है फौरी तौर पर तो भारतीय जनता पार्टी में आकर के मिल गया, लेकिन आगे चल करके भारतीय जनता पार्टी भी अगर हमारे साथ यही करती है तो हम कहाँ जाएंगे। तो ये इनके सामने संकट उत्पन्न हो रहा है। तो यही संकट एकनाथ शिंदे के सामने है, यही संकट अजीत पवार के सामने है कि भारतीय जनता पार्टी ने कल अगर इनके साथ भी यही खेल किया जो शरद पवार के साथ किया था या उद्धव ठाकरे के साथ किया था, तो एकनाथ शिंदे और अजीत पवार जाएंगे तो जाएंगे आखिर कहाँ। तो ये संकट इनके सामने आ रहा है। अब इसी तरीके से नितिन गडकरी को जिस तरीके से उद्धव ठाकरे ने ऑफर दिया कि भाई आप आइए और इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाइए और आकर के आप चुनाव लड़िए, तो इसके इस ऑफर का मतलब क्या था?
हम्म। हम्म।
इस ऑफर का मतलब ये था कि भारतीय जनता पार्टी में आपका जो अपमान हो रहा है, जिस तरीके से आपको एक किनारे किया जा रहा है, तो आप आइए इंडिया गठबंधन में और यहाँ आकर के आप लड़िए और एक तरीके से नेतृत्व कीजिए मोदी जी के खिलाफ, इधर आकर के आप नेतृत्व कीजिए महाराष्ट्र से।
हम्म।
महाराष्ट्र असल में कभी दिल्ली के सामने झुका नहीं है, ये कहा जाता है कि महाराष्ट्र कभी दिल्ली के सामने नहीं झुका है।
नहीं झुका है,
तो महाराष्ट्र दिल्ली के सामने नहीं झुका है, ये एक तरीके से संकेत भी उद्धव ठाकरे ने नितिन गडकरी को दिया कि भाई आप मोदी के सामने झुकिए मत और आपको मोदी के सामने झुकने की कोई आवश्यकता नहीं है।
नहीं है।
ये एक तरीके से संकेत देने की कोशिश उन्होंने की उद्धव ठाकरे ने। तो अब ये चीज़ें भी कहीं ना कहीं वहाँ असर कर रही हैं, तो इसीलिए अब वहाँ गठबंधन को लेकर के एनडीए में जो है काफ़ी ज़्यादा फूट पड़ी हुई है और ये समझ में नहीं आ रहा है कि वहाँ होगा असल में क्या। तो ये वहाँ भारतीय जनता पार्टी अभी उसको तय नहीं कर पा रही है। बताया जाता है कि कल, जिस तरीके से आपने बताया कि कल रात में आकर के मुलाकात की है, अमित शाह से जाकर के बैठक हुई है बड़े नेताओं की, तो उस बैठक में क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये तो पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, चूंकि उनके अंदर की बात नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन ये साफ तौर पर समझा जा सकता है कि महाराष्ट्र में खेल बिगड़ता हुआ भारतीय जनता पार्टी का नजर आ रहा है और भारतीय जनता पार्टी वहां किसी तरीके से स्थिति संभालने की दिशा में अभी बढ़ती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है।
हम्म।
क्योंकि जो बात वो है, बात यही है कि भारतीय जनता पार्टी का अंदर का कोई मैकेनिज्म इस तरीके का नहीं है कि वो अपने सहयोगियों से किस तरीके की बात करे और किस तरीके से सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जो तय हो। तो ये तो रही महाराष्ट्र की बात, बाकी राज्यों में भी भारतीय जनता पार्टी के साथ इसी तरीके का खेल हो रहा है। मानसी जी।
जी अमलेंदु जी, अमलेंदु जी जिस तरीके से आपने बताई सारी चीज़ें, तो ये निकलकर सामने आ रहा है कि जो अन्य दल हैं जो इनके साथ में आने में इसलिए भी डर रहे हैं क्योंकि देखा ये जाता है, कहा भी यही जाता है बीजेपी को लेकर कि जब उसे सत्ता में आना होता है तो वो सभी दल के संग में गठबंधन कर लेती है, लेकिन जब वो सत्ता में आ जाती है तो उनको वो नेग्लेक्ट करना स्टार्ट कर देती है, उनकी तरफ ध्यान नहीं देती है। तो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में ये चीज़ निकल कर सामने आ रही है, शायद यही बात है, इस वजह से लेकर जो महाराष्ट्र में जो है बीजेपी में और एनसीपी में जो है अनबन चल रही है।
हाँ, नहीं, एनसीपी में और बीजेपी में अनबन तो जाहिर सी बात है कि वो चलना चाहिए, और क्यों नहीं चलना चाहिए उसका कारण जैसे हम लोगों ने अभी चर्चा की कि एनसीपी को कम सीटें देने की बात की जा रही है, बताया जा रहा है कि शायद एक या दो सीट ही एनसीपी को दी जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो अब अगर एनसीपी को एक या दो सीट ही दी जाएगी और उधर चाचा शरद पवार जो है वो ज़्यादा सीटों पर लड़ते हैं इंडिया गठबंधन के साथ जाकर के समझौते में, तो ये तो एक तरीके से अजीत पवार के साथ खेल हो गया।
हम्म। हम्म। खेल हो गया, बिल्कुल।
यानी आपने अजीत पवार को मुख्यमंत्री भी नहीं बनाया, जिसके लिए आप उनको वायदा करके लाए थे कि आपको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, तो आपने उनको मुख्यमंत्री भी नहीं बनाया, आपने घर के अंदर भी फ्रैक्शंस करवा दिए और इधर आपने एक तरीके से कहा जाए कि उनकी राजनीति अजीत पवार की खत्म करने का काम किया, और उधर आप प्रधानमंत्री जो है वो अजीत पवार को भ्रष्ट भ्रष्ट कह के संबोधित करते रहे अब तक, तो अभी उनके ऊपर से वो भ्रष्ट भ्रष्टाचार के वो दाग भी नहीं हटे, तो कुल मिलाकर के बड़ा नुकसान तो अजीत पवार का हो गया।
मुख्यमंत्री बनाएंगे, काम किया,
तो अजीत पवार अभी सोच रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने अजीत पवार के साथ जो खेल किया है उसका किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ खेल अजीत पवार करें। अब स्थिति यहाँ आ गई है। हो सकता है मानसी जी कि जैसे ही चुनाव की अधिसूचना जारी हो वैसे ही अजीत पवार एकदम से पलटी मारे और चाचा की शरण में पहुंच जाएं।
पहुंच जाए।
क्योंकि अब खबर ये आ रही है कि कल जो है शिवरात्रि के मस, मस, मौके पे एक मंदिर में सुप्रिया सुले और सुनेत्रा पवार की मुलाकात हुई है, दोनों एक दूसरे के गले मिली हैं।
तो ये जो सुनेत्रा पवार और और सुप्रिया सुले का जो गले मिलना है, ये बहुत कुछ संकेत दे रहा है और भारतीय जनता पार्टी इसको लेकर के अब सचेत हो गई है एक तरीके से। तो ये सारी चीज़ें सामने जो आ रही हैं उससे लगता है कि एनसीपी जो है अजीत पवार वाली, उसके अंदर अब भारतीय जनता पार्टी को लेकर के पुनर्विचार होना शुरू हो गया है और मंथन शुरू हो गया है कि अब समय आ गया है कि जैसे ही चुनाव की घोषणा हो वैसे ही अजीत पवार ठीक उसी तरीके से पलटी मार रहे हैं जिस तरीके से वो उस समय पलटी मार गए थे जब वो अपने विधायक को लेकर के गायब हो गए थे और फिर लौट करके शरद पवार के पास पहुंच गए थे जब आधी रात में उनको उप मुख्यमंत्री बनाया गया था देवेंद्र फडणवीस के साथ में। तो क्या ये है, देखना यह है कि अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी के साथ फिर कोई उसी तरीके का खेल करने जा रहे हैं जिस तरीके का खेल उन्होंने थोड़े समय पहले किया था भारतीय जनता पार्टी के साथ। मतलब शपथ तो ले ली थी उन्होंने उप मुख्यमंत्री पद की देवेंद्र फडणवीस के साथ जाकर के सुबह ही पाँच बजे, लेकिन फिर वो जाकर के लौट के चले गए थे शरद पवार के पास। तो क्या अजीत पवार का घर लौटने का समय नज़दीक आ रहा है? जो कहावत है कि सुबह का भूला शाम को घर लौटता है, तो क्या अब घर लौटने की बारी आ रही है अजीत पवार की?
शाम को हम्म।
ये समझा जा सकता है। तो जो चीज़ें चल रही हैं उसमें समझा जाता है कि शायद अजीत पवार की अब घर वापसी बहुत जल्दी होने वाली है और जैसे ही चुनाव की घोषणा होगी अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी को ठेंगा दिखाने वाले हैं। ऐसी जो है वो चर्चाएं चल रही हैं, वो दिखाते हैं नहीं दिखाते हैं वो समय बताएगा, आने वाला समय, समय बताएगा। तो कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी के लिए महाराष्ट्र जो है बहुत कठिन होने जा रहा है, ऐसा समझा जा सकता है। मानसी जी,
बिल्कुल आपने सही कहा अमलेंदु जी, क्योंकि जैसे जैसे चुनावों की तारीख नजदीक आ रही है और चुनावों का ऐलान होने के बाद ही ये साफ हो जाएगा कि महाराष्ट्र में कुछ बड़ा होने वाला है। इसी के साथ अगर मैं बात करूं उड़ीसा में, जो उड़ीसा में जो है बीजेडी और बीजेपी का जो कहते हैं ना कि गठबंधन होने वाला था, वहां भी चीजें थोड़ी सी गड़बड़ नजर आ रही हैं। ऐसा क्यों कह रही हूं मैं, क्योंकि जब पीएम मोदी वहां गए थे करने के लिए तो बीजेपी पर लगातार, माफ कीजिएगा, विपक्ष पर लगातार वो हमलावर थे, लेकिन उस टाइम पर जो है नवीन पटनायक की सरकार थी वो खामोश थी, वो कुछ नहीं बोल रही थी पीएम मोदी के साथ में। तो वहां भी कुछ है कि उनकी खामोशी इस वक्त आई है जब चुनावी तारीखों का ऐलान होने वाला है और ये कहा जा रहा था कि वहां गठबंधन होगा इनका, तो उस पर वो खामोश है और उस समय उन्होंने पीएम मोदी के साथ में जो है विपक्ष के लिए वो हमलावर नहीं हुए थे।
देखिए असल में है क्या, वहाँ ये हुआ कि जो राज्यसभा का चुनाव हुआ वहाँ से केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव चुनकर के आए तो बीजेडी ने उनका साथ दिया।
हम्म।
हालांकि पर्दे के पीछे से उनका लंबा गठबंधन है बीजू जनता दल और भारतीय जनता पार्टी का, और वो केंद्र में आकर के हम पिछले दरवाजे से भारतीय जनता पार्टी की हमेशा मदद करते रहे।
हम्म।
यहाँ तमाम बिल पास कराने होते हैं तो बीजू जनता दल जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करता है और यहाँ बिल पास कराता है। लेकिन अब ये हुआ था कि कांग्रेस चूंकि वहाँ तेजी से बढ़ रही है उड़ीसा में, तो कांग्रेस को रोकने के लिए बीजू जनता दल और भारतीय जनता पार्टी साथ आना चाहते थे, ये इधर से थी। लेकिन इसके साथ बीजू जनता दल की शर्त ये थी कि अगर आप भाई दो सीट के लिए जयंत चौधरी से समझौता करने के लिए आप चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दे सकते हैं तो बीजू जनता दल को भी भारत रत्न दिया जाए। पहली शर्त तो उनकी ये थी।
ये थी।
दूसरा ये कि एक की जो विधानसभा है वहाँ इस समय उनके शायद 116 या 114 उनके विधायक हैं, तो वो चाहते थे कि उतने ही सीटों पर वो लड़े और बाकी सीटें भारतीय जनता पार्टी के लिए छोड़ दी जाएं। भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि वहाँ चूंकि अभी नंबर दो की पार्टी भारतीय जनता पार्टी बन चुकी है उड़ीसा में, और उसको ये लगता है कि जो नीतीश कुमार के साथ भारतीय जनता पार्टी ने खेल किया, ठीक इसी तरीके का खेल वो नवीन पटनायक के साथ करे और नवीन पटनायक को दबा करके ज़्यादा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़े और बीजू जनता दल कम सीटों पर लड़े। भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि बीजू जनता दल वहाँ सत्तर या पिचहत्तर सीटों पर लड़े और बाकी सारी सीटों पर जाकर के लड़े भारतीय जनता पार्टी।
कम सीटों पर लड़े।
विधानसभा चुनाव की बात कर रहा हूँ, क्योंकि विधानसभा चुनाव भी जो है वो लोकसभा चुनाव के साथ ही होने उड़ीसा में। तो भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि सत्तर से लेकर पिचहत्तर सीटों के बीच में बीजू जनता दल लड़े, बाकी सारी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़े। एक तरीके से खेल यही, इसी तरीके का खेल भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा चुनाव में उद्धव ठाकरे के साथ किया था। ये उद्धव ठाकरे को कम सीटों पर लड़ने के लिए मना दिया था और वायदा कर दिया था कि ढाई ढाई साल का मुख्यमंत्री रहेगा, और इसी पर उद्धव ठाकरे तैयार हो गए थे और फिर उद्धव ठाकरे के साथ भारतीय जनता पार्टी ने खेल कर दिया।
हम्म हम्म। खेल कर दिया।
यही तरीका जो है वो, यही टैक्टिक्स भारतीय जनता पार्टी उड़ीसा में अपनाना चाहती है कि बीजू जनता दल के साथ इस तरह का खेल किया जाए, चूंकि अब वो नवीन पटनायक की भी उम्र जो है वो ढलान पे है और वहाँ भी जो है उस तरीके का नेतृत्व बीजू जनता दल तैयार नहीं कर पाया है जो बीजू पटनायक मतलब नवीन पटनायक का स्थान वहाँ ले, ले सके। बीच में आपको याद होगा कि जो उनकी बहन थी नवीन पटनायक की, उनको जो था वो पद्म पुरस्कार की घोषणा कर दी गई थी जो बाहर विदेश में हैं, और उन्होंने फिर वो उसको ठुकरा दिया था उस समय पद्म पुरस्कार को भी उनकी नवीन पटनायक की बहन ने।
हम्म।
तो ये जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने लंबे समय से डोरियाँ डालती रही है बीजू जनता दल के ऊपर, और ये प्रयास करती रही है कि बीजू जनता दल का जो स्पेस है उसको भारतीय जनता पार्टी उड़ीसा में जाकर के भर ले। हालांकि अभी तक उसने जो स्पेस भरा था वो कांग्रेस का स्पेस वहाँ भारतीय जनता पार्टी ने खींचा था, लेकिन इधर कांग्रेस में जिस तरीके से गिरधर गोमांग जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो शामिल हुए, इधर श्रीकांत जेना जो एक बड़े नेता रहे हैं वो आकर के कांग्रेस में आए, वापसी हुई उनकी। तो इस तरीके से वहाँ अच्छा प्रयास करना जो है शुरू कर दिया है कांग्रेस ने। वहाँ जो प्रभारी बनाए गए हैं डॉक्टर अजय कुमार, वो वहाँ काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं कांग्रेस के लिए। तो कांग्रेस वहाँ एक तरीके से जो बीजू जनता दल के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है उसका फायदा वहाँ उठा रही है। और राहुल गांधी अभी जब वहाँ गए थे अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान, उन्होंने वहाँ जबरदस्त तरीके से बीजू जनता दल के ऊपर प्रहार किया था और ये कहा था कि नवीन पटनायक जो है वो बी टीम यहाँ बने हुए हैं भारतीय जनता पार्टी की, और केंद्र में जाकर के ये ठीक उसी तरीके से काम करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए जिस तरीके से केसीआर तेलंगाना में करते थे। आपको याद होगा कि तेलंगाना का जब चुनाव हुआ था तो तेलंगाना के चुनाव से एक महीना पहले ही वहाँ राहुल गांधी पहुंच गए थे और सब लोग यहाँ कह रहे थे कि राहुल गांधी छत्तीसगढ़ में ध्यान नहीं दे रहे हैं, राहुल गांधी राजस्थान में भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, अभी मध्य प्रदेश में ध्यान नहीं दे रहे हैं और चले गए वहाँ तेलंगाना में जहाँ सबसे आखिरी चुनाव है।
हम्म हम्म।
तो राहुल गांधी का लक्ष्य तय था कि उनको किस लक्ष्य पे काम करना है, उस लक्ष्य पे जाकर उन्होंने काम किया।
हम्म।
वहाँ उन्होंने तेलंगाना में केसीआर के ऊपर ज़बरदस्त हमले शुरू कर दिए थे और उसके बाद वहाँ एक मोमेंटम बन गया। भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि राहुल गांधी ने जिस तरीके से अब जाकर के उड़ीसा में और तगड़े प्रहार किए बीजू जनता दल के ऊपर, नवीन पटनायक के ऊपर, कहीं इससे इस तरीके की हवा तो नहीं बन जाएगी कि जो तेलंगाना में बन गई थी कांग्रेस के पक्ष में। और लग ये रहा है कि ठीक उसी तरीके की हवा अब तेलंगाना में उड़ीसा में बन रही है जैसे कि तेलंगाना में कांग्रेस के पक्ष में बनी थी। तो इसका मतलब कि भारतीय जनता पार्टी को उड़ीसा की विधानसभा चुनाव में भी नुकसान होगा और उड़ीसा से भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से जीत करके आई थी, आठ सीटें शायद उसके पास हैं और बारह सीटें बीजू जनता दल के पास हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि अब कांग्रेस यहाँ तेजी के साथ आएगी और अगर जिस तरीके से तेलंगाना में क्लीन स्वीप किया कांग्रेस ने, इसी तरीके का क्लीन स्वीप अगर कांग्रेस उड़ीसा में करती है तो उड़ीसा राज्य भी जाएगा भारतीय जनता पार्टी और बीजू जनता दल के हाथ से और लोकसभा से सीटें भी जाएंगी।
हम्म।
यानी बीस सीटें अभी भारतीय जनता पार्टी के पास एक तरीके से समझी जा सकती हैं, बारह सीटें बीजू जनता दल की जो उसके प्रच्छन्न सहयोगी हैं, खुले तौर पर सहयोगी नहीं है, पर्दे के पीछे सहयोगी हैं, और आठ सीटें भारतीय जनता पार्टी। तो वहां कांग्रेस बढ़ सकती है, तो कांग्रेस जो है इस, इस तरीके से नुकसान वहां एनडीए को पहुंचा सकती है। यही समस्या अब जो है एक तरीके से कहा जाए वो बीजू जनता दल भी समझ रहा है। उधर बीजू जनता दल को ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी उसके साथ वही खेल कर रही है जो इसने नीतीश कुमार के साथ बिहार में किया था कि आप कम सीटों पर लड़िए और फिर वहां जाकर चिराग पासवान को लड़वा दिया और नुकसान वहां जो था वो हो गया नीतीश कुमार को।
हम्म। हम्म।
तो बीजू जनता दल को ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी हमको कम सीटों पर लड़ने के लिए जो है कह रही है और कहीं इसी तरीके का कोई कोई खेल किया तो बीजू जनता दल वहाँ छोटी पार्टी हो जाएगा और भारतीय जनता पार्टी वहाँ बड़ी पार्टी हो जाएगी।
नीतीश कुमार को बड़ी पार्टी हो जाएगी,
फिर नवीन पटनायक के ऊपर दबाव डाला जाएगा कि आप भारतीय जनता पार्टी का आप वहाँ सहयोग दीजिए।
कर लीजिए, बिल्कुल
दूसरा ये कि जो पिछला चुनाव हुआ था तो उसमें एक रिटायर्ड आईएएस की नौकरी छोड़ करके कोई महिला आई हैं, उनके ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पोस्टर लगे थे। ये भारतीय जनता पार्टी ने एक तरीके से शो किया था कि उसकी मुख्यमंत्री पद की दावेदार वहाँ वो हो सकती हैं। तो बीजू जनता दल को ये भी लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ये खेल भी कर सकती है, उनका चेहरा सामने रखे और अभी चुनाव जो है वो कर ले, मतलब बीजू जनता दल के साथ मिलकर के लड़ ले और बीजू जनता दल की सीटों पे कम करे उनको और ज़्यादा सीटें जीत करके आ जाए या नहीं जीत करके आए, उसके बाद फिर दबाव बनाए मुख्यमंत्री जो है वो दूसरे को बना दे।
बना दें,
तो ये संकट मतलब भारतीय जनता पार्टी ने अब तक जो अपने सहयोगियों के साथ किया है तो वो जो उसने किया है वही चीज़ें उसके सहयोगी समझ रहे हैं कि ये जो आपने एक के साथ किया वो आप दूसरे के साथ भी कर सकते हैं। तो ये ये उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी का एक तरीके से संकट जो है वो सामने निकल करके आ रहा है और भारतीय जनता पार्टी को उड़ीसा में भी ये जो गठबंधन जो है वो टूटता हुआ नजर आ रहा है।
दूसरे के साथ कर सकते हैं।
और खुद जो भारतीय जनता पार्टी के वहाँ के प्रदेश के अध्यक्ष हैं, उन, उनका नाम भूल रहा हूँ, उनका कल बयान आ चुका है कि हम जो है चुनाव में अकेले लड़ने के लिए जा रहे हैं, इस तरीके का उनका बयान आ चुका है।
हम्म।
तो यानी कि दोनों तरफ से तैयारियाँ पूरी हैं कि आ चुका है। उधर बताया जाता है कि बीजू जनता दल के दो बड़े नेता कल दिल्ली में थे और उन्होंने कार्यक्रम में हिस्सा लिया, लेकिन उन्होंने गठबंधन के ऊपर कोई बातचीत करने से परहेज किया।
परहेज किया, बिल्कुल।
जबकि इससे पहले समझा जा रहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वहां गए, पाँच मार्च को उनका कार्यक्रम था उड़ीसा का, तो वहां जाकर के वो घोषणा करेंगे कि भारत रत्न दिया जा रहा है बीजू पटनायक को।
हम्म। हम्म।
तो जब बीजू पटनायक को भारत रत्न की घोषणा नहीं हुई, उसी समय ये समझ में आ गया था कि ये गठबंधन परवान नहीं चलेगा, चूंकि भारतीय जनता पार्टी बीजू जनता दल के साथ कोई बड़ा खेल करना चाहती है।
हम्म।
बीजू जनता दल इस बात को भांप गया कि भारतीय जनता पार्टी ये खेल करना चाहती है, तो वहां भी उनका बिखरता हुआ नजर आ रहा है। गठबंधन जो होने जा रहा था, मतलब एनडीए में जो एक नई भर्ती होने जा रही थी, वो भर्ती फिलहाल रुक गई लगती है। अब कल को हो जाए और किन शर्तों पर हो जाए वो नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिलहाल जो है वो घिरती हुई नजर आ, मतलब वहाँ भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन है वो बिखरता हुआ नजर आ रहा है और कोई संभावना नहीं दिख रही कि वहाँ कोई गठबंधन हो पाएगा।
कह सकते हैं, हाँ, हम्म, बिखरता हुआ दिख रहा है। हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा अमलेंदु जी, क्योंकि देखा यह जा रहा है कि बिहार में जिस तरीके से नीतीश कुमार के साथ में उन्होंने कहा कि हम उनको करेंगे, लेकिन साइडलाइन कर दिया गया।
मानसी जी,
उसी तरह से आप कह सकते हैं कि उड़ीसा में इसीलिए वो डर रहे हैं उनके साथ में गठबंधन करने में, क्योंकि कहीं उनके साथ भी वैसा ही ना हो जाए जैसे नीतीश कुमार के साथ में किया गया है। तो अब वो उनके साथ में गठबंधन करने में डर रहे हैं, क्योंकि बीजेपी की जो रणनीति है उससे अब कहीं ना कहीं जो अन्य दल है वो परेशान है। वो सोच रहे हैं कि इसकी वजह से कहीं हमें आगे जाके खामियाजा ना झेलना पड़ सके। इसी के साथ मैं आपको ले चलती हूँ बिहार, माफ कीजिएगा, हरियाणा में। तो हरियाणा में भी देखा जा रहा है कि बीजेपी और जेजेपी के जो गठबंधन की बात चल रही थी, अब वो ये चल रहा है कि वो अलग-अलग अपना जो है चुनाव लड़ेंगे, तो गठबंधन नहीं होगा। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, असल में ये जो है मसला बिहार का, हरियाणा का, हरियाणा में असल में जो जैन है अपने दुष्यंत चौटाला, वो तो पिछला चुनाव भी मोदी जी और अमित शाह को गालियां दे करके ही जीत करके आए थे।
हरियाणा का। हम्म।
मतलब उन्होंने जिन शब्दों का इस्तेमाल किया था और जो शब्दावली इस्तेमाल की थी उसको गालियों की ही संज्ञा दी जा सकती है कि वो गालियां ही थी एक तरीके से, और बहुत निम्न कोटि के प्रहार एक तरीके से कहा जाए वो उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो अमित शाह जी हैं उनके लिए किए थे।
हम्म। हम्म। किए। हम्म, किए थे,
और उसके बाद परिस्थितियाँ वहाँ ये बनी कि भारतीय जनता पार्टी को उनका सहारा लेना पड़ा।
बिल्कुल।
अब वहाँ भी ये बताया जाता है कि भारतीय जनता पार्टी उनके साथ भी वहाँ कोई खेल करना चाहती है। और दूसरा ये लग रहा है कि जिस तरीके से किसान आंदोलन चल रहा है और किसानों का जिस तरीके से आंदोलन हुआ, उससे अब जेजेपी के सामने संकट ये है कि अगर वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव मैदान में जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के जो एंटी इनकम्बेंसी है उसका खमियाजा जो है दुष्यंत चौटाला को भुगतना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। भुगतना पड़ेगा।
तो ये दुष्यंत चौटाला को समझ आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर के नुकसान हो सकता है और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आप चुनाव लड़ करके आपको सफलता मिली थी, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर के वो नुकसान आपको होगा। ये समझ में जो है वो दुष्यंत चौटाला क्या आ रहा है। तो दुष्यंत चौटाला भी वहां अपनी अलग राह बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है कि जैसे ही चुनाव की घोषणा हो वैसे ही दुष्यंत चौटाला घोषणा करने की हम भारतीय जनता पार्टी के साथ हम नहीं जा रहे हैं। हालांकि जो राजस्थान का विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें दुष्यंत चौटाला की पार्टी जो थी वो भारतीय जनता पार्टी से अलग जाकर के कई सीटों पर वहां चुनाव लड़ी थी। तो एक तरीके से कहा जाए कि वो एनडीए टूटने के जो हरियाणा में बात थी उसकी शुरुआत हो गई। और चूंकि दुष्यंत चौटाला की पार्टी राजस्थान में जाकर के चुनाव लड़ी, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ही जाकर के लड़ी, तो वो शुरुआत हो चुकी है।
हम्म।
हरियाणा में उसकी बस सिर्फ घोषणा होना बाकी रह गई है। तो यहाँ भी देखना यह है कि भारतीय जनता पार्टी सोच रही थी कि उसको दुष्यंत चौटाला के सहारे जो है वहाँ वैतरणी पार करने को मिल जाएगी, तो वो वैतरणी हरियाणा में पार होती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है। हरियाणा में अधिकांश सीटें भारतीय जनता पार्टी के ही पास है लोकसभा की। तो यहाँ भारतीय जनता पार्टी को ये लग रहा है कि दुष्यंत चौटाला के साथ आ जाएंगे तो वहाँ बनाया जा सकता है अपना स्तर जो है वो हरियाणा में वहाँ से जीत करके भारतीय जनता पार्टी आ सकती है। लेकिन ये दुष्यंत चौटाला को लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर के नुकसान भारतीय जनता पार्टी हुआ। दूसरा, भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि दुष्यंत चौटाला को वहाँ कोई सीट जो है वो लोकसभा की लड़ने के लिए नहीं दी जाए, जबकि दुष्यंत चौटाला की दावेदारी ये है कि हमारे वहाँ पिता, हमारे दादा वहाँ मुख्यमंत्री रहे, परदादा मुख्यमंत्री रहे, तो उनका जो है वहाँ क्लेम बनता है कि हम वहाँ बड़े भाई हैं, हम छोटे भाई नहीं हैं, क्योंकि हम वहाँ पिछली बार चुनाव लड़े थे और कांग्रेस अच्छे तरीके से चुनाव लड़ी थी तो हमको नुकसान हुआ था, तो वो चाहते हैं कि ज़्यादा सीटें उनको मिलें। तो ये संकट वहाँ भारतीय जनता पार्टी के सामने बन रहा है। तो वहाँ भी गठबंधन जो है भारतीय जनता पार्टी का वो बिखरता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा ये कि जो उनके जो चाचा हैं दुष्यंत चौटाला के, उनकी जो पार्टी है इनेलो, इनेलो इंडियन नेशनल लोकदल जो है, उनका संबंध नीतीश कुमार के साथ में है।
हम्म।
नीतीश कुमार की जब हुई थी वहाँ कार्यक्रम हुआ था अभी थोड़े दिन पहले, तो वहाँ केसी त्यागी पहुँचे थे मंच पे उनके जाकर के, तो वहाँ जो अब समझा ही जाता है कि चूंकि नीतीश कुमार भी कोई खेल भारतीय जनता पार्टी के साथ बिहार में कर रहे हैं, तो बिहार में जो खेल हो रहा है उसका भी एक तरीके से रिफ्लेक्शन हरियाणा में भी कुछ जो होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो ये भारतीय जनता पार्टी के संकट जो बढ़ते जा रहे हैं असल में वो ये बढ़ते जा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने जो अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरीके अपनाए अपने सहयोगी दलों को तोड़ने के और दूसरे दलों को तोड़ने के, उसके चलते भारतीय जनता पार्टी के जो छोटे सहयोगी दल हैं वो भारतीय जनता पार्टी को लेकर के उनके अंदर कुछ डाउट्स हैं, कुछ संशय हैं, कुछ आशंकाएं हैं, उसको लेकर के छोटे दल भारतीय जनता पार्टी से किनारा करना चाहते हैं, भले ही वो अकेले लें या इंडिया गठबंधन में चले जाएं। हो सकता है कुछ दल उनमें से छोटे इंडिया गठबंधन में चले जाएं, हो सकता है कुछ उनमें से अकेले जाकर के लें। कुल मिलाकर ये नुकसान भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को होने जा रहा है। और भारतीय जनता पार्टी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो नारा दिया था कुल मिला के कि वो तीन सौ सत्तर पार जो है वो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी जाएगी और चार सौ पार एनडीए जाएगा, तो ये कहीं से होता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है।
हम्म। और 400 के पार एनडीए जाएगा।
और इसको लेकर के एक संशय ये भी हुआ छोटे दलों के बीच में कि बीजेपी ने अपने लिए तो तीन सौ सत्तर सीटें तय कर ली और अड़तीस सहयोगियों के लिए आपने तीस सीटें तय कर दी इस तरीके से, तो यानी कि आप सारे दलों को आप जो है निपटाना चाहते हैं अपने सहयोगियों को ही।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आपकी मंशा इंडिया से लड़ने की नहीं है, इंडिया गठबंधन से लड़ने की नहीं है, आपकी मंशा अपने सहयोगी दलों को खत्म करने की है।
खत्म करने के।
ये मंशा भारतीय जनता पार्टी की इन छोटे सहयोगियों को समझ में आ रही है। तो कुल मिलाकर के ये वहाँ संकट हो रहा है। हरियाणा में भी संकट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो अविश्वास का है, मतलब जो भारतीय जनता पार्टी का नारा है ना कि सबका विश्वास, सबका कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो वो सबका विश्वास जो भारतीय जनता पार्टी का सबका साथ का जो है वो भारतीय जनता पार्टी का सबका साथ छूटता जा रहा है और सबके मन में भारतीय जनता पार्टी के प्रति अविश्वास बढ़ता जा रहा है।
हम्म। हम्म।
इस लोकसभा चुनाव की कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी उपलब्धि मानसी जी समझी जा सकती है।
क्यों होगा, क्यों नहीं? क्या कि अब देखिए कि जिस तरीके से वो दलों को लेकर आ रहे हैं, लेकिन उनको सीटें कम दे रहे हैं, हर चीज में खुद ही को आगे रख रहे हैं, दलों से कोई सलाह मशवरा नहीं ले रहे हैं, बस सीधे सीधे चीजों को थोप देते हैं, अनाउंसमेंट कर देते हैं सीधे सीटों को लेकर। वो तो आपने देखा ही था कि एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की जिन्होंने लिस्ट घोषित की थी उसके बाद क्या हाल हुआ था।
तो वहीं मैं अब आपको ले चलती हूँ कि पंजाब में पंजाब में भी कुछ ऐसे ही हाल देखे जा रहे हैं। पंजाब के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे अमलेंदु जी?
देखिए, पंजाब में तो हालांकि उनका गठबंधन पहले से टूट चुका है, मतलब अकाली दल उनके साथ में हुआ करता था और अकाली दल के साथ उनका उन्नीस सौ छियानवे से समझौता था और मतलब सीट शेयरिंग का लेकर के, और वो लगातार उनका साथ देते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन किसान आंदोलन में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी कृषि कानून लेकर के आई और उसके बाद किसान आंदोलन हुआ, तो किसानों का एक ज़बरदस्त दबाव जो था वो शिरोमणि अकाली दल के ऊपर था कि आप भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़िए।
हम्म। छोड़िए।
तो शिरोमणि अकाली दल भारतीय जनता पार्टी से उसने छोड़ दिया, उसका साथ छोड़ दिया। अब बीच में चर्चा चली थी कि वो शिरोमणि अकाली दल फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ समझौता करना चाहता है और अंदर अंदर बातें चल रही हैं। इधर शिरोमणि अकाली दल ने समझौता किया हुआ है बहुजन समाज पार्टी के साथ, तो वहां भी भारतीय जनता पार्टी चाहती थी कि वो समझौता शिरोमणि अकाली दल का इसके इनके साथ हो जाए, भारतीय जनता पार्टी के साथ, तो भारतीय जनता पार्टी को शायद वहाँ दो या तीन सीटें कुछ मिल जाए और शिरोमणि अकाली दल जो है वहाँ से ज़्यादा सीटें लेकर के आ जाए, इस तरीके वहाँ चर्चा चल रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन एक तो किसान आंदोलन इसमें ज़बरदस्त तरीके से काम किया, और अभी जिस तरीके से किसान आंदोलन फिर से उठा और पंजाब से ही जो आया हुआ भारतीय जनता पार्टी की जो हरियाणा की सरकार है उसने जिस तरीके से किसानों के ऊपर जुल्म किए, वो अब बूमरैंग एक तरीके से करता हुआ दिखाई पड़ता है। और शिरोमणि अकाली दल के ऊपर वहाँ भी दबाव पड़ गया कि आप भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे, तो अब वहां भी इनका ये गठबंधन टूटने के मतलब टू, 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 टूटा हुआ तो है ही पहले से, जो जुड़ने वाला था हाँ वो वो अब जुड़ने की उम्मीद वो समाप्त होती जा रही है।
कगार पर है, टूट ही गया एक तरीके से, टूटा ही हुआ ही है, लेकिन अब जोड़ने की उम्मीद नहीं है, आप कह सकते हैं।
हालांकि भारतीय जनता पार्टी को वहाँ फिर भी फायदा ये है कि अगर बीएसपी का और अकाली दल का वहाँ समझौता होता है तो ये एक तरीके से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को जो है वोटों में सेंध लगाने का काम वो गठबंधन कर सकता है। तो भारतीय जनता पार्टी हालांकि वहाँ एक मतलब दूसरे नज़रिए से देखा जाए तो भी वहाँ एक लाभ की स्थिति में दिखाई देगी, क्योंकि वहाँ अकाली दल और बीएसपी जो है वो एक तरीके से उसके प्रच्छन्न सहयोगी के तरीके से वहाँ काम करते हुए दिखाई देंगे। लेकिन जो सामने सामने समझौता होना था जिससे भारतीय जनता पार्टी को सीधा फायदा होता, वो भारतीय जनता पार्टी वहां होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। और भारतीय जनता पार्टी को इस एक तरीके से कहा जाए वो पंजाब में भी ये नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है कि वहां गठबंधन उसका जो है वो बन नहीं पा रहा है। मानसी जी,
बिल्कुल बिल्कुल आपने सका। इसी बात में आपको बता दूं कि जो है देवेंद्र फडणवीस का जो बयान सामने आया उसमें कहा है कि 80% मसले जो है हमने हल कर लिए हैं महाराष्ट्र में, सीट शेयरिंग पर बोले देवेंद्र फडणवीस। क्या कहना चाहेंगे अमलेंदु जी इस पर?
देखिए, अब ये तो बातें कही जाएंगी अस्सी अस्सी हमने हल कर लिए हैं, कितने हल कर लिए, लेकिन क्या रामनाथ कदम के बयान पे कुछ कहा फडणवीस ने?
हम्म।
रामनाथ कदम के बयान पे फडणवीस ने कहा उनको गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
यानी कि जो व्यक्ति कह रहा है कि आप हमारा बाल बाल काट के गला मत काटिए, तो उस, उसको आप कह रहे हैं कि उसके बयान को गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल।
और देखिए उसमें मजेदार बात क्या है कि रामनाथ कदम ये भी बता रहे हैं कि दो हज़ार नौ में भी भारतीय जनता पार्टी ने गठबंधन के साथ इसी तरीके का छल किया था।
हम्म।
ये बता रहे हैं कि मेरे खिलाफ जो है भारतीय जनता पार्टी ने इसी तरीके से काम किया था। तो यानी कि बता रहे हैं रामनाथ कदम कि भारतीय जनता पार्टी एकनाथ शिंदे के साथ वही काम करने जा रही है जो 2009 में उनके साथ किया था। और रामनाथ कदम का बयान बहुत महत्वपूर्ण है। शिवसेना के किसी भी नेता ने रामनाथ कदम के बयान से अपने को अलग नहीं किया है, ये नहीं कहा है कि ये उनका बयान है या निजी बयान है या हमने सब कुछ तय कर लिया। तो देवेंद्र फडणवीस क्या होते हैं, क्या मतलब देवेंद्र फडणवीस की स्थिति क्या है आज भारतीय जनता पार्टी के अंदर? जो कुछ तय होगा वो तो दिल्ली से तय होगा। देवेंद्र फडणवीस की स्थिति यह है कि एकनाथ शिंदे को लेकर के आया जाता है और एकनाथ शिंदे से की सरकार में उनको उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री बनने के लिए कहा जाता है। यानी देवेंद्र फडणवीस की पर्ची जो निकलती है वो डिप्टी सीएम बनने की पर्ची निकलती है देवेंद्र फडणवीस की, और मुख्यमंत्री बनने की पर्ची निकल आती है एकनाथ शिंदे की। तो देवेंद्र फडणवीस जो है वो भारतीय जनता पार्टी को रीति नीति तय करने के हकदार वहां नहीं है और उनकी किसी बात पर भरोसा नहीं किया जा सकता। जो बात पर भरोसा किया जाएगा वो अमित शाह की बात पर किया जाएगा या जेपी नड्डा जो कहेंगे उस पर जो भरोसा किया जाएगा। तो एकनाथ मतलब वो कुछ भी कहते रहे कुल मिलाकर के देवेंद्र फडणवीस, लेकिन महाराष्ट्र में भी उनका टूट चुका है और ये टूटना जो है गठबंधन ये बिहार में भी शुरू हो गया है।
हम्म।
बिहार में जो चीज़ें हो रही हैं और जिस तरीके से बिहार में काम खराब हो रहा है भारतीय जनता पार्टी का, वो असली चीज़ है। तो दो बड़े राज्य एक तरीके से कहा जाए जहां ऑलरेडी था गठबंधन भारतीय जनता पार्टी का, वो गठबंधन टूटने के कगार पे है और उसकी बस सिर्फ घोषणाएं होना बाकी है। मुझे लगता है कि इधर चुनाव की घोषणा होगी, उधर एनडीए के गठबंधन टूटने की घोषणा होगी।
टूटने की घोषणा होगी जी।
ये स्थितियां बन रही हैं। बाकी कल को क्या हो जाए, किस ईडी सीबीआई और क्या क्या जो चीज़ें हैं वो किस तरीके से काम करने लग जाए, वो एक अलग का मसला है। वो काम कर पाएंगी नहीं कर पाएंगी और कितना उनका दबाव आखिरी समय में रहेगा, ये ये एक देखने वाली चीज़ होगी। लेकिन फिलहाल जो है जो परिस्थितियां बन रही हैं, जिस तरीके से बिहार में देखिए मानसी जी हुआ कि बिहार में प्रधानमंत्री की जो पहली रैली हुई उसमें नीतीश कुमार तो मौजूद थे, लेकिन उस रैली से चिराग पासवान और उपेंद्र कुशवाहा गायब थे।
हम्म। हम्म।
दोनों की अपनी अपनी पार्टियां हैं।
हम्म।
जबकि चिराग पासवान के प्रतिद्वंदी उनकी ही जो चाचा हैं पशुपतिनाथ पारस, वो मौजूद थे उस सभा में। दूसरी जो सभा हुई उसमें चर्चा ये चल गई कि चूंकि नीतीश कुमार जो है वो उसमें थे, उसमें प्रयास किया जा रहा है कि चिराग पासवान आ जाएं।
हम्म।
ये सुनते ही कि चिराग पासवान आ रहे हैं, नीतीश कुमार ने उस रैली से अपने को किनारे कर लिया और उन्होंने बहाना बना दिया कि मुझको विदेश जाना भी, विदेश आपको सात को जाना था, रैली छः को थी, तो आप रुक सकते थे, प्रधानमंत्री के साथ जाकर जा सकते थे, कुछ नहीं तो हवाई अड्डे पर जाकर के अगवानी करते, आप इतना ही कर सकते थे, नहीं हुआ।
हम्म। विदेश जाना है। हम्म। जा करके बिल्कुल।
तो नीतीश कुमार ने भी वो छोड़ दिया और चिराग पासवान ने भी झटका दे दिया।
हम्म। बिल्कुल।
चिराग पासवान भी उस रैली में नहीं पहुंचे, बेतिया की रैली में। यानी भारतीय जनता पार्टी को डबल झटका जो है वो बिहार में एक तरीके से लगा। और ऊपर से वीडियो वायरल अलग, अलग से हो गया कि प्रधानमंत्री जो थे भाषण दे रहे थे और कुर्सियां खाली थी, तो ये भी हुआ प्रधानमंत्री के साथ। तो यानी कि बिहार में जिस तरीके से सब चीज़ें चल रही हैं, उधर बताया जाता है कि इंडिया गठबंधन की तरफ से तेजस्वी यादव की तरफ से और कांग्रेस की तरफ से चिराग पासवान को ऑफर दे दिया गया है कि भाई आप आइए, आपको छः सीटें हम बिहार में लड़ने को देंगे और दो सीटें आप उत्तर प्रदेश में भी लड़ लीजिए।
बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी छह सीट में चिराग पासवान और पशुपतिनाथ पारस दोनों गुटों को जो है वो छह सीटों में निपटाना चाहती है। चिराग पासवान कह रहे हैं कि हमारी पार्टी तो असली है, जो छह जीत करके आए थे वो हमारे टिकट पर जीत के आए थे, हमारे सिंबल पर जीत के आए थे, पार्टी हमारी थी, आपने ठीक है तोड़वा दी पार्टी, कोई बात नहीं, लेकिन हम तो छह से कम पे नहीं लड़ेंगे। इधर पशुपतिनाथ पारस कह रहे हैं कि भाई पांच सांसद तो मेरे साथ में है, तो पांचों सीट मुझको मुझको चाहिए, छह से कम पर नहीं लूंगा। वो तो यहाँ तक धमकी दे रहे हैं कि पाँच सौ तैंतालीस सीटें जो है लोकसभा की, उसमें उनका दलित सेना संगठन जो है उसका प्रभाव है, और अगर उनके साथ नहीं होगा गठबंधन, मतलब सीट शेयरिंग नहीं होगी, तो वो एक तरीके से मतलब परोक्ष रूप से, अपरोक्ष रूप से वो धमकी दे रहे हैं कि वो फिर भारतीय जनता पार्टी को पाँच सौ तैंतालीस सीटों पर हराने का काम करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
ये मतलब समझा जा सकता है उनके बयान का मतलब जो है।
हम्म
पर कहा, हालांकि कहा उन्होंने ये कि पाँच सौ तैंतालीस सीटों पर उनका गठबंधन ने भारतीय जनता पार्टी को सहयोग करेंगे, लेकिन बिटवीन the lines जो पढ़ने की चीज़ होती है वो पढ़ने की चीज़ ये है कि एक तरीके से पशुपतिनाथ पारस जो है वो कह रहे हैं कि पाँच सौ तैंतालीस सीटों पर हम भारतीय जनता पार्टी को हरवाएंगे, और चालीस सीटों पर उन्होंने अपने प्रभारी घोषित कर दिए। तो अब वहां से भी कोई बड़ी सूचना, इधर जो राष्ट्रीय लोक पार्टी जो बन गई है उनकी उपेंद्र कुशवाहा की, वो उपेंद्र कुशवाहा जो अब जबरदस्त तरीके से ना आया, उपेंद्र कुशवाहा के साथ तो जबरदस्त खेला हो गया। उपेंद्र कुशवाहा केंद्र में मंत्री थे, साथ में आ गए नीतीश कुमार, तो वो छोड़ के चले गए, अलग पार्टी उन्होंने बना ली।
हम्म।
अब नीतीश कुमार जो थे फिर के साथ फिर चले गए थे, हालांकि उपेंद्र कुशवाहा बाद में नीतीश कुमार के साथ में, लेकिन नीतीश कुमार से उनकी पट्टी नहीं खाई तो उन्होंने छोड़ दिया और पार्टी बना ली और फिर वो एनडीए में चले गए। अब मालूम पड़ा कि नीतीश कुमार फिर वहां आ गए, तो अब उपेंद्र कुशवाहा को क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा ये तय नहीं हो पा रहा है। नीतीश कुमार की जिद है कि उपेंद्र कुशवाहा को कुछ नहीं मिलेगा, तो उपेंद्र कुशवाहा अलग नाराज नाराज घूम रहे हैं। तो ये मतलब नीतीश कुमार भी वहां खेल कर रहे हैं और जो सहयोगी हैं नीतीश कुमार के या भारतीय जनता पार्टी के, वो भी अब खेल कर रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी असल में बिहार में कोई अपना मैकेनिज्म तैयार ही नहीं कर पा रही है कि उसको किस रास्ते पे जाना है और किस तरीके से उसको वहां गठबंधन करके चुनाव लड़ना है और क्या सीट शेयरिंग का फॉर्मूला होगा। तो बिहार से भी कोई बड़ी खबर बहुत जल्द आ सकती है कि बिहार में भी एनडीए टूट गया है और चुनाव से पहले कोई घोषणा हो सकती है, वरना चुनाव होने के मतलब कि चुनाव की घोषणा होने के बाद तो निश्चित तौर पे समझा जा रहा है कि बिहार से कोई बड़ी खबर आ सकती है कि वहां बिहार में गठबंधन जो है वो एनडीए का टूट गया है, जबकि इंडिया गठबंधन मजबूती के साथ लड़ रहा है, मजबूती के साथ वहां उनका गठबंधन बना हुआ है, उनकी एक संयुक्त रैली हुई है और उसमें सभी पार्टियों की अच्छी से शिरकत थी।
टूट गया है।
ऐसा नहीं था कि कोई उसमें ना ना कार्यकर्ताओं के स्तर पे और ना नेताओं के स्तर पे कोई भी एक तरीके से कहा जाए उस समन्वय की कमी दिखाई नहीं, बल्कि अच्छा अच्छा समन्वय नेताओं और कार्यकर्ताओं दोनों के बीच में दिखाई दिया।
हम्म। नहीं बनी, अच्छा हुआ, बिल्कुल।
तेजस्वी एक तरीके से वहाँ बिहार में चेहरा जो है इंडिया गठबंधन का बने हुए, अच्छा चेहरा बने हुए हैं और उसमें उनको अच्छा जन समर्थन भी मिल रहा है। भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के पास इस समय कोई चेहरा तेजस्वी की टक्कर का बिहार में नहीं है। नीतीश कुमार जो चेहरा हुआ करते थे उस चेहरे पे जबरदस्त तरीके से डेंट आ चुकी है, आ चुका है। नीतीश कुमार के पास अब ना अपना अपना वोट बैंक बचा है और ना अपना कायदे का चेहरा नीतीश कुमार के पास बचा है। तो भारतीय जनता पार्टी बिहार में जाएगी किस चेहरे पे, ये भी भारतीय जनता पार्टी के सामने संकट है। तो बिहार से भी बहुत जल्दी कोई सूचना आ सकती है। जो छोटे दल हैं खासतौर से जैसे कि लोग लोग राष्ट्रीय लोक पार्टी उनकी उपेंद्र कुशवाहा की, चिराग पासवान और जीतन राम मांझी, ये भी हो सकता है कि बहुत जल्दी किनारा एनडीए से करें और इंडिया गठबंधन के साथ नजर आए।
कर सकते हैं, करें।
मानसी जी।
बिल्कुल हो गई क्यों नहीं, क्योंकि आपस में समन्वय जो समन्वय है वो बैठ ही नहीं पा रहा है इनमें, कभी किसी पार्ट चीज को लेकर, कभी क्योंकि नीतीश के नीतीश आते हैं तो चिराग पासवान गायब हो जाते हैं, चिराग पासवान आते हैं तो नीतीश गायब हो जाते हैं, तो वाकई में कह सकते हैं कि उनका बैठ ही नहीं पा रहा है समन्वय। अच्छा, हम इसको कार्यक्रम को समाप्त करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा बात करना चाहूंगी तमिलनाडु को लेकर, आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, तमिलनाडु में तो असल में भारतीय जनता पार्टी के साथ बड़ा ज़बरदस्त खेल हुआ और खेल ये हुआ कि वहाँ जो ए आई ए डी एम के है, कहा यह जाता है कि उसके अंदर जो फ्रैक्शंस हुए वो फ्रैक्शंस भारतीय जनता पार्टी की शह पे हुए और ये वहाँ ए आई ए डी एम के कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने आरोप लगाए थे कि भारतीय जनता पार्टी इसके पीछे है कि ए आई ए डी एम के जो फ्रैक्शंस हो रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
अभी जो दिल्ली में जो एनडीए की बैठक हुई, एक ही बैठक हुई है पिछले पाँच सालों में एनडीए की, तो उसमें जो बैठक हुई तो उसमें जो पलानी स्वामी जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं और इस, इस समय ए के चीफ हैं, वो उसमें मौजूद थे और जो माला पहनाई जा रही है उसमें वो खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं।
हम्म
अब वहाँ परिस्थितियाँ ये बन गई हैं कि ए आई ए डी एम के ने साफ कह दिया है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ कोई समझौता नहीं और हमारे दरवाजे भारतीय जनता पार्टी के लिए बंद हैं। दूसरा ये कि वहाँ जो द्रविड़ राजनीति है, उस द्रविड़ राजनीति में भारतीय जनता पार्टी अपने को एडजस्ट नहीं कर सकती, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक तरीके से कहा जाए जो हिंदुत्व की राजनीति करती है, उस हिंदुत्व की राजनीति का द्रविड़ में, द्रविड़ राजनीति में कोई स्थान नहीं है, बल्कि वो उसके विरोधी हैं। अन्ना डीएमके की भी मजबूरी ये है कि उसको भी वही द्रविड़ राजनीति करनी है जो द्रविड़ राजनीति डीएमके कर रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी के साथ में जाकर के उसको नुकसान ए आई ए डी एम के को होगा। ये ए आई ए डी एम के को समझ में आ गया कि उसका मतदाता यहाँ से फिर भाग करके डीएमके के साथ चला जाएगा। तो उनको भी ये लग रहा है पलानी स्वामी को भी कि मोदी जी के साथ जाते हैं तो ए आई ए डी एम के को नुकसान होगा। ठीक उसी तरीके से आप समझ लीजिए कि जिस तरीके से मिजोरम का चुनाव हुआ तो मिजोरम के मुख्यमंत्री ने जो कि एनडीए में शामिल थे, उन्होंने साफ घोषणा कर दी कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मंच शेयर नहीं करेंगे। हालांकि उसके बाद भी वो चुनाव हारे, लेकिन अगर मंच शेयर कर लेते तो जमानतें जब्त हो जाती, ये स्थिति थी। तो यही स्थिति तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने पे ए आई ए डी एम के की होगी, ये वहाँ भी ए आई ए डी एम के को समझ में आ रहा है। तो तमिलनाडु में भी जो भारतीय जनता पार्टी सोचती थी कि वहाँ ए आई ए डी एम के के सहारे को आगे बढ़ेगी, और हालांकि वहाँ उन्होंने कांग्रेस की एक जो विधायक है उनको शामिल करा लिया पार्टी छुड़वा करके भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन वो नुकसान जो है वो उनको हुआ है, मतलब वहाँ तमिलनाडु में भी। तो ये भारतीय जनता पार्टी की अपनी दिक्कतें हैं और भारतीय जनता पार्टी को वहाँ काफ़ी ज़्यादा संकट आ रहे हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अमलेंदु जी, आज आपने इस पर हमें पूरी जानकारी दी। दर्शकों, जिस तरीके से देखा आपने कि चुनावों की तारीख नजदीक आ रही है, एनडीए जो है लगातार जो है कमजोर होता जा रहा है। जिन राज्यों से वो बोल रहा था कि मजबूती के साथ गठबंधन कर कर 400 के पार सीटें लेकर आएगा, वही जो अब देख, देख सकते हैं, हमने अपने आप, अपने हमने आपको बताया कि Khari_Khari में किस तरीके से जो राज्य थे अब वो वहां पर गठबंधन करना चाह रहे थे, वहां गठबंधन होने की जो अब संभावना है कम नजर आ रही है। तो दर्शकों, आज Khari_Khari में इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी एक नए मुद्दे।